Hello Friends, मैं हूं Rahul और आप देख रहे हैं Help Guru channel. तो दोस्तों, अब जो cycle जो हमारा है वो आपने शुरू में देख लिया है, काफ़ी अच्छा लग रहा है और काफ़ी दिनों की मेहनत के बाद भी ये कंप्लीट हो करके तैयार हो गया है। तो चलिए Friends, वीडियो को तो शुरू करते हैं। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को Like कर दीजिएगा। आपको इस वीडियो में 500 लाइक्स आपको पूरे करने होंगे, तब अब मैं आपको इसका सर्किट डायग्राम आपको मैं फुल्ली आपको कंफर्म तरीके से मैं बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को तुमसे स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर है हमारी cycle और अभी cycle देख सकते हो कि कुछ भी इसमें इफेक्ट नहीं है, या इसमें बोलूँ तो इसमें कोई ऐसा फंक्शन नहीं दिया गया है जिससे ये लगे या काफ़ी ज़्यादा हैवी ये cycle है। लेकिन आज हम इस cycle को ऐसा बनाने वाले हैं जो आपको पूरे यूट्यूब पर आपको नहीं मिलेगा, और बाई चांस अगर आपको मिल जाता है तो आप पहले जो रिकॉर्डिंग की डेट है वो आप देख लेना, उसके हिसाब से आप पता करना ये वीडियो रियल में मैं बना रहा हूँ पहले या कोई और बना रहा है, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो आज मैं इसे पूरा डेकोरेट कर देने वाला हूँ, पूरी तरह से मतलब लाइट को लगा देने वाला हूँ, जिससे आपकी भी जो cycle रहेगी वो पूरी तरह से अलग हो जाएगी। तो हम सबसे पहले तो Glue Gun Sticks लेंगे, जो कि ये है Glue Gun Stick seven M M का। आपको पता है इसकी मैंने रिव्यू वीडियो आपको बना करके दिखाई थी, आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो इसके लास्ट में आप जा करके देख लेना। पहले आप इस वीडियो को देख लो, आपको क्या-क्या सामान की जरूरत पड़ेगी वो मैं पूरा आपको बताऊंगा। सबसे पहले एग्जांपल के मैं, मैं यहाँ पर एक Glue Gun की स्टिक ले रहा हूँ, आपको भी सेम टू सेम लेना ही होगा। अब इसे हमें इसके साइज में कट करना पड़ेगा, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो हमें इसका लेंथ जो है वो इतना रखना है, देख सकते हो यहाँ से, तो हम इसे यहाँ से कट कर देंगे। और आगे का स्टेप जो है वो भी आपको देखना पड़ेगा और इसमें टोटल कितना स्टिक लगेगा वो भी आपको पूरी तरह से समझना होगा। तो यहाँ पर देखिए one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen, यहाँ पर देखिए तो टोटल सोलह पीसेस मैंने कट किए हैं। और यहाँ पर आपको लेना पड़ेगा दो इस तरीके की पार्सल में पैकेट, जिस पर एक एलईडी आएगा और एक रेजिस्टेंस आएगा। अगर आपको इसे बाय करना है डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक दे दूंगा या एंड स्क्रीन पर मैं इसका वीडियो भी शो करवा दूंगा। तो देखिए यहाँ पर हमें पांच कलर देखने को मिलते हैं, जैसे कि ये देखिए ग्रीन है, ब्लू है, वाइट है, येलो है, रेड है। तो सबसे पहले तो मैं इंडिकेटर के लिए मैं बनाऊंगा, तो जिसके लिए मैं यूज करूंगा यहाँ पर देखिए यहाँ पर दो कलर मैं यूज करने वाला हूँ, एक तो रेड और दूसरा येलो। दोनों में से आपको जो कलर भी पसंद आता है वो आप ले सकते हो। और मैं इसमें अल-, दो कलर की एलईडी लगाऊंगा, येलो भी लगाऊंगा और रेड भी लगाऊंगा। तो एक पर मैं येलो को लगा दूंगा जो कि यहाँ पर लगेगा एक साइड में, और एक साइड में लग जाएगा हमारा रेड कलर का। तो चलिए कर लेते हैं।
तो देखिए यहाँ पर मैंने एलईडीज़ को ग्लू गन को हिट करके इसके अंदर में मैंने एलईडीज़ को फिट कर दिया है। अब आपको पता है कि इसे अगर हम डायरेक्ट चलाते हैं तो ये फ्यूज होगा, वन के रेजिस्टेंस आपको मैं लास्ट में बताऊंगा। तो यहाँ पर इसे मैंने चिपका दिया है, काफ़ी अच्छी तरह से चिपक गया है। आपको भी इसे चिपकाने में थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है, इसे आपको डायरेक्ट फेविक्विक से की हेल्प से बिल्कुल भी नहीं चिपकाना है, वरना आपसे ये नहीं चिपकेगा, निकल जाएगा बार बार। आपको ग्लू गन से हीट करके ही आपको इसे डायरेक्ट चिपकाना होगा। देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा है। आप, आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। आप चाहो तो व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो या चैनल पर भी आप मेंबरशिप पर ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि उस पर भी काफ़ी ज़्यादा फायदे होते हैं आपके। आप मुझसे लाइव चैट कर सकते हो। तो यहाँ पर आप इसका जो नेक्स्ट लेवल का जो पार्ट रहेगा मैं आपको उसे दिखाता हूँ। अब उसके लिए हमें क्या-क्या सामान लेने होंगे। तो देखिए अब फिर से मैं एक स्टिक को यहाँ पर ले आया हूँ। आप लोग सोचेंगे कि अब हमें क्यों लेना है, तो मैं आपको पूरा बताऊंगा इस वीडियो में। पूरा वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बिना स्किप किए आपको वीडियो को फुल वॉच करना है। अब हम लेंगे यहाँ पर रेड एलईडी, जो कि 1.5 वोल्ट का होता है। आपको भी पता है, मुझे भी पता है, जिन लोगों को नहीं पता है वो आप इस वीडियो को देख करके समझ लेते हो। तो हमें यहाँ पर दो पीसेस लेने होंगे और ये दोनों पीसेस कहाँ पर लगने वाले हैं, तो इसी पर लगने वाले हैं। चलिए तुरंत से लगा लेते हैं।
मजा आया। और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं।
एक बार फिर हमें फिर से दो स्टिक लेने होंगे और दोनों पर मैंने दोनों साइड पर ब्लू कलर की एलईडी को मैंने इसके अंदर में लगा दिया है। और हम इसे कहाँ पर लगाने वाले हैं, तो इसे भी सीधा बात है हम cycle पर यूज करने वाले हैं, क्योंकि cycle पर ही हम इसे यूज करेंगे, क्योंकि हमें पूरा cycle को डेकोरेट करना है। एलईडी को मैं आपको हमेशा दिखा रहा हूँ, ब्लू कलर की एलईडी है, ग्रीन कलर की एलईडी है, रेड कलर की है, व्हाइट कलर की है और येलो कलर की है। आपको जो कलर पसंद आता है आप उसे तुरंत से लगा सकते हो। कहाँ पर मैंने लगाया है दिखाता हूँ।
वाह क्या सीन है।
अब हमें यहाँ पर पीवीसी पाइप के कुछ पीसेस कट कर लेने, जैसे कि ये मैंने एक सर्कल टाइप में कट कर लिया है, देख सकते हो। और यहाँ पर दो पीसेस मैंने एंड कैप बना लिया है, जो कि पीवीसी पाइप से ही मैंने बनाया है। और यहाँ पर मैंने व्हाइट कलर की एलईडी को मैंने यहाँ पर सभी को मैंने पैरेलल में कनेक्ट कर दिया है, जिससे ये 3.7 वोल्ट से ये ग्लो कर जाएगा। लेकिन हमें यहाँ पर एक तीन सौ तीस ओम्स का रेजिस्टेंस लगाना पड़ेगा माइनस पॉइंट पर, और इसे पूरी तरह से मैं चिपका करके हैंडल पर मैं लगा ले रहा हूँ, क्योंकि हम रात में अगर निकलते हैं तो हमें एक एलईडी लाइट की भी ज़रूरत पड़ने वाली है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप मेरे हाथों में देख रहे हो तो N E triple five I C है, जिस सर आपको पता है कि मैंने इसे पिछले वाले वीडियो पर मैंने आपको काफ़ी अच्छे तरीके से टाइमर बोर्ड जैसा ही बना करके दिखाया था। तो आप यहाँ पर सर्किट डायग्राम को सबसे पहले देख लीजिए। सर्किट डायग्राम को अगर आप देख लोगे तो समझ सकते हो। देखिए ये है one two three four five six seven eight, इसमें आठ पिन होते हैं, जिसका पूरा सर्किट डायग्राम ये है। देखिए यहाँ पर एक कैपेसिटर लगा हुआ है जिसका प्लस ये यहाँ पर कनेक्ट होता है, देख सकते हो टू से थ्री पर कनेक्ट कर दिया है मैंने। यहाँ पर मैंने रेजिस्टेंस को भी लगाया है। अब फोर से एट को मैंने डायरेक्ट कनेक्ट कर दिया है। यहाँ पर जम्फर वायर लगने वाले हैं जो कि टू और टू और सेवन रहेगा और फोर और एट रहेगा। तो यहाँ पर देखिए कैपेसिटर का नेगेटिव, ये प्लस पॉइंट है। कैपेसिटर आपको मैं बता देता हूँ फोर्टी सेवन के का लेना पड़ेगा, चार सौ सत्तर, चार सौ सत्तर का लेना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए एलईडी का आउटपुट है, सिक्स पिन का रेजिस्टेंस है। रेजिस्टेंस आपको वन के का दो पीसेस लेने होंगे, एक लगेगा आपका सिक्स वाले पिन पर और एक लगेगा आपका एट वाले पिन पर, देख सकते हो कुछ इस तरीके से। और सिक्स वाला आपका पैरेलल में कनेक्ट हो जाएगा। तो ये पूरा सर्किट डायग्राम है। सर्किट डायग्राम आपको ठीक से समझना है, मैं व्हाट्सएप पर दे दूंगा, इंस्टाग्राम पर दे दूंगा। मैं बार बार इसीलिए आपको बता रहा हूँ ताकि आप वहाँ पर जा करके पूरी तरह से समझ सकते हो। और जो आउटपुट पिन रहेगा वो थ्री और फोर रहेगा। तो चलिए तुरंत से आप देखते हैं इसका कनेक्शन हमें कहाँ पर करना है। मैंने आपको जैसा सर्किट बताया सेम उसी प्रकार से यहाँ पर मैंने कनेक्शन कर दिया है। जो मैंने आपको सर्किट दिखाया है ट्रिपल ट्रिपल फाइव आई सी का, तो सेम उसी तरीके से देखिए यहाँ पर मैंने इसे कनेक्ट कर दिया। टोटल जो कनेक्शन है वो, वो सिर्फ और सिर्फ पैरेलल में ही रहेगा, सीरीज में नहीं करना, क्योंकि हमें इसे 3.7 वोल्ट इनपुट देना होगा। आईसी पर आप 12 वोल्ट तक देख सकते हो। देखिए यहाँ पर जो सर्किट आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर मैंने डबल आईसी का यूज किया था क्योंकि एक आईसी खराब हो गया था तो मैंने दूसरा तुरंत से चेंज कर दिया, लेकिन जो साइज था वो इसके हिसाब से मैंने सेट कर दिया है। और यहाँ पर देखिए मतलब टोटल कनेक्शन जो है वो आईसी के साथ में कनेक्ट होने वाला है। और इसका जो वायर है वो भी मैंने कनेक्ट कर दिया है, जो टॉर्च है मैंने उससे भी यहाँ पर हेडलाइट को भी यहाँ पर मैंने इस तरीके से कनेक्ट कर दिया है। और एक वायर जो ये वाली देख रहे हो यहाँ पर देख सकते हो, पूरी तरह से मैंने इसका जो कनेक्शन है वो काफ़ी अच्छी तरह से कनेक्ट करके आपको मैंने बता दिया है। और एलईडी को आपको देखिए लेफ्ट साइड की, जैसे ये लेफ्ट साइड की एलईडी है, लेफ्ट साइड की एलईडी और आगे के लेफ्ट साइड की एलईडी आपको एक साथ कनेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि आपको इससे इंडिकेटर पासिंग आपको बताना होगा, आप राइट में टर्न करने वाले हो या लेफ्ट में टर्न करने वाले हो। तो सीधा इसका पैरेलल कनेक्शन रहेगा, तो आपको पैरेलल कनेक्शन आपको डायरेक्ट कर देना है। अब इसका आगे का जो कनेक्शन है वो मैं आपको तुरंत से समझा देता हूँ। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैंने क्या किया है, जो पॉजिटिव और टर्मिनल जो वायर है उसे मैंने यहाँ पर लगा दिया है। यहाँ पर देखिए स्विच को मैंने यहाँ पर दोनों पर पैरेलल पर कनेक्ट कर दिया है और इस पर मैंने प्लस पॉइंट कनेक्ट कर दिया और ये है माइनस पॉइंट जो डायरेक्ट सर्किट के नेगेटिव पॉइंट पर हमारा चला जाएगा। तो ये इसका मेन पॉजिटिव और नेगेटिव है। और जो अब मैं इसे क्या करता हूँ, इसे मैं पैक कर दे रहा हूँ क्योंकि यहाँ का जो कनेक्शन है वो कंप्लीट हो गया। सर्किट डायग्राम मैंने आपको दिखाया, अगर आप स्किप किए वीडियो को तो आपको बिल्कुल भी समझ में नहीं आने वाला है। तो तुरंत से जाओ सर्किट को देखो और समझने की कोशिश करो।
अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हो छः बैटरीज मैंने ली है, अठारह सौ पचास की बैटरी है जो कि एक बैटरी छब्बीस सौ एम एच का है। और यहाँ पर मैंने चार बैटरी को बारह वोल्ट में कन्वर्ट कर दिया है और दो बैटरी रहेगा हमारा थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट। क्योंकि आप देखिए जो इसका सर्किट है वो यहाँ पर देख सकते हो पूरी तरह से जो इसका सर्किट है वो कंप्लीटेड है। <clears throat> मतलब यहाँ पर देखिए डायोड को मैंने लगाया है, स्विच को लगाया है, पावर बैंक को लगाया है और साथ साथ आउटपुट के लिए मैंने दो सॉकेट भी मैंने लगा दिए हैं फीमेल पोर्ट के। और यहाँ पर पूरा जो कनेक्शन है वो कंप्लीट हो गया है। कनेक्शन काफ़ी ज़्यादा ईजी था तो मैंने सोचा कि चलिए मैं छोड़ देता हूँ, वो आप लोग को पता चल जाएगा, क्योंकि कनेक्शन आप उतने दिन, दिनों से कर रहे हो तो आपको ये पता होना चाहिए। अब ये जो पूरा कनेक्शन है वो कनेक्शन जो है वो हंड्रेड परसेंट पूरा कंप्लीट हो गया है। अब हमें इसे क्या करना है, देखिए मैं इसका जो कनेक्शन है वो मैं आपको दिखाता हूँ। कनेक्शन मैंने कहाँ से इसे दिया है, तो देखिए अभी ये चार्जिंग मोड पर स्टार्ट है और यहाँ पर मैंने इस जो प्लस और माइनस जो वायर मैंने आपको दिखाया था ऊपर में, उसे मैंने यहाँ से निकालते हुए डायरेक्ट मैंने इसके ऊपर में यहाँ पर कनेक्ट कर दिया है, जो कि कनेक्ट करना आपको इजी था। डायरेक्ट बैटरी के साथ में और स्विच के साथ में कनेक्ट करना था। अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं तो यहाँ पर मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ। सबसे पहले ये देखिए, जैसे यहाँ पर मैंने एक ब्लैक टेप को लगा दिया है क्योंकि इसके अंदर पानी ना जाए, इसके लिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा जुगाड़ किया हूँ। देखिए अठारह छः सौ पचास की बैटरी आपको दिख रही है और इसी से ये पूरा पावर सप्लाई इसमें जाने वाला है। पावर बैंक को थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट से चलाना है, इसलिए मैंने दो बैटरी को पैरेलल में कनेक्ट किया था। अब जो हमारा ब्रेक लाइट है हमें उसे बनाना पड़ेगा। ब्रेक लाइट को बनाने के लिए यहाँ से हमें सिंपली कट करना होगा, क्योंकि आपको पता है ब्रेक लाइट के लिए दो वायर को कट करना होगा, जिससे माइनस जब टच होगा तो ये सर्किट पूरा हो जाएगा, जो कि डायरेक्ट हमारा बैटरी एलईडी के साथ में आया है। एलईडी आप यहाँ पर देख सकते हो, मैंने यहाँ पर ब्लू कलर के स्ट्रिप एलईडी भी मैंने लगा करके रखा है, जो कि काफ़ी अच्छी तरह से वर्क करती है। अभी जो बैटरी है वो 75% चार्ज है। इंडिकेटर भी मैंने इसीलिए लगाया है ताकि आप बाहर में जाते हो तो आपको पता होना चाहिए कि एलईडी आपकी कितनी ग्लोइंग में है और आप इसे कितनी देर तक आप इसे चला सकते हो। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैंने एक ब्लूटूथ स्पीकर को भी ऐड किया है, जो कि फंक्शंस के लिए था, क्योंकि आप अगर बाहर चले जाते हो तो आपको म्यूजिक सिस्टम भी मिलना चाहिए इसमें। तो मैंने सोचा चलिए मैं लगा देता हूँ, तो इसे मैंने सीट के नीचे में लगाया। आप ऐसी जगह पर लगाना जहाँ पर ये सिक्योर रहे। और इसका जो वायर है उससे अब मैंने यहाँ से निकालते हुए इसे भी मैंने डायरेक्ट कनेक्ट कर दिया है थ्री वोल्ट के बैटरी पर। जहाँ पर मैंने दो बैटरी को थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट बनाया था, वहीं पर आपको डायरेक्ट इसे कनेक्ट करना पड़ेगा। स्विच मैंने ऊपर में ही लगा दिया है। अब जो दो वायर ये बचा हुआ है, जो ब्रेक वाला लाइट है, तो ब्रेक भी यहाँ पर देख सकते हो मैंने ब्रेक भी बना दिया है, जो कि यहाँ पर आप देख रहे हो। दो ब्रेक मैंने लगाया है, शुरू में मैंने एक ब्रेक लगाया था।
तो देखिए फ्रेंड्स, अब ये जो cycle है वो पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है। काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगी है, तो आप अब अब वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, आप इस वीडियो जितना हो सके शेयर कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको सबसे पहले इसका जो शॉर्ट्स है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, चलिए।
तो फ्रेंड्स अब मैंने आपको पूरा जो इसका शॉर्ट है वो मैंने आपको दिखा दिया। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इसकी पावर सप्लाई है। अगर अभी पावर सप्लाई की बात करें तो ये ज़्यादा वोल्टेज अभी इसका चार्ज नहीं होगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर मैंने ऑन कर दिया है और अब मैं आपको दिखाता हूँ इसकी पावर। ये देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हो कि सिर्फ और सिर्फ एक वोल्ट यहाँ पर आ रहा है। देखिए यहाँ पर एक एलईडी जो है वो ग्लो कर रहा है, बस एक एलईडी, मतलब 25% अभी इसका जो बैटरी है वो चार्ज है। तो अब मैं आपको इसे चार्ज करके दिखाता हूँ। इसके लिए यहाँ पर देखिए, मैंने यहाँ पर 2 एम्पियर का चार्जर लिया है जो कि एयरटेल डिजिटल टीवी का होता है, और इसी से मैं अभी यहाँ पर आपको मैं चार्ज करके दिखाता हूँ। यहाँ पर मैंने लगा दिया। अब मैं करता हूँ स्विच को ऑन। ये देखिए, स्विच को ऑन करने के बाद ये चार्जिंग मोड पर चला गया। अब मैं अगर आपको इसकी वैल्यू दिखाऊं तो आप यहाँ पर वैल्यू को आप देख सकते हो। देखिए 3, ये देखिए 2 में चला गया क्योंकि बैटरी मैंने आपको बोला कि बैटरी लो है, और ये 50% पर चला गया, मतलब 50% जो बैटरी है वो अभी चार्ज है। तो अब मैं आपको क्या करता हूँ, सबसे पहले दिखाता हूँ इसे स्टार्ट करके, मतलब जो पावर बैंक है हम उससे पहले चेक करेंगे कि पावर बैंक हमारा ठीक से वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। ये है पावर केबल का बटन, मतलब जो पावर बैंक है उसका ये बटन है। तो इसे में हम जैसे प्रेस करते हैं तो देखिए यहाँ पर जो हमारा फंक्शन है वो स्टार्ट हो जाता है। तो सीधा हम जो हमारा यूएसबी केबल होता है उसे हम इसके अंदर में डाल देते हैं। मैं आपको यूएसबी केबल भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर दो यूएसबी केबल लगे हुए हैं जिस पर हम इसे डायरेक्ट अभी कनेक्ट करने वाले हैं। तो मैं यहाँ पर 1 एम्पियर पर लगा दे रहा हूँ। इसमें 1 एम्पियर 2 एम्पियर दोनों का दिया गया है। देखिए यहाँ पर ये लग गया है और अब मैं आपको फ़ोन को चार्ज करके दिखाता हूँ।
ये हमारा
हमारा फ़ोन है और हम इसे चार्ज करने वाले हैं अपने पावर बैंक से। ये देखिए यहाँ पर देख सकते हो जो मोबाइल है वो चार्ज होने लगा है और इसमें देख सकते हो जो इंडिकेटर लाइट है वो भी अच्छी तरह से ग्लो कर रहा है। ऐसा कुछ नहीं है कि ये चार्ज नहीं करेगा, 100% चार्ज करने वाला है। देख सकते हो प्रूफ के साथ मैं आपको इसे भी दिखा रहा हूँ। लेकिन अभी भी ये पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी भी कुछ स्टेप बाकी है जो मुझे आपको टेस्ट करके दिखाने हैं। अब मैं आपको एक एक स्टेप से इसे आपको मैं टेस्ट करके दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले यहाँ पर, यहाँ पर आप दिखा, यहाँ पर दिखाइए, यहाँ पर इसका स्विच दिया गया है। स्विच को मैं जैसे यहाँ पर स्टार्ट करता हूँ, ये देखिए यहाँ पर मैंने स्विच को स्टार्ट किया है और यहाँ पर अब आप देख सकते हो जो ग्रीन कलर की जो एलईडी है वो स्टार्ट हो गई है। तो अब मैं एक, एक एक स्टेप से आपको सभी एलईडीज़ को चेक करके दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर एक स्विच आपको देखने को मिल रहा होगा जो कि यहीं से ये स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे इसके एलईडी टॉर्च को, जिसकी ब्राइटनेस आप यहाँ पर देख सकते हो। ये देखिए, अगर मैं सभी लाइट्स को ऑफ करूँ तो अब आप इसकी ब्राइटनेस को देख सकते हो।
तो आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने स्विच को ऑन किया है और यहाँ पर ये एलईडी और ये एलईडी दोनों एक साथ ग्लो कर रही है। अब मैं टॉर्च को यहाँ से स्टार्ट कर देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर मैं टॉर्च को स्टार्ट करता हूँ तो आप जो इसकी ब्राइटनेस है वो आप दीवार पर देख सकते हो। ये देखिए यहाँ पर दीवार पर इसकी ब्राइटनेस को देख सकते हो और ये एडजस्टमेंट भी कर सकते हो, इसे आप चाहो तो ऊपर और नीचे कर सकते हो, आपको जितनी क्वालिटी चाहिए उतने आप रख सकते हो, या चाहो आप इस लाइट को भी जला करके यूज कर सकते हैं। तो ये तो हो गया इसका। अब मैं आपको चेक करके दिखाऊंगा इसकी पासिंग एलईडी लाइट। तो यहाँ पर अगर आप देख रहे हो तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एक बैंड स्विच की तरह पर, और ये जो इसका जो ये वाला जो स्विच है, इस स्विच से ये इंडिकेटर जो लाइट है वो स्टार्ट होता है। हम इसे जैसे ही इसे स्टार्ट करते हैं तो यहाँ से ये जो फंक्शन है वो स्टार्ट हो गया है। अब हम इसे अगर यहाँ पर टर्न करते हैं तो आप देख सकते हो यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर यह स्टार्ट हो रहा है, लेकिन इसमें थोड़ा सा फोल्ड है तो उसकी वजह से ये, ये देखिए ये हो गया स्टार्ट। अब आप देख सकते हो, आपको यहाँ पर क्लियर नहीं दिख रहा होगा तो मैं लाइट्स को कर देता हूँ ऑफ। अब आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप लाइट्स को देख सकते हो कि लाइट्स इसमें काफ़ी अच्छी तरह ग्लो कर रही है लेफ्ट हैंड में। अब मैं राइट में टर्न कर रहा हूँ, ये देखिए यहाँ पर राइट में टर्न हो गया है। सिर्फ अभी यहीं पर लाइट नहीं है, पीछे में भी लाइट लगी हुई है जो आपको मैं पूरा भी दिखाता हूँ। चलिए मैं पीछे की लाइट आपको दिखाता हूँ। पर देखिए मैं फिर से लाइट को फिर से टर्न कर रहा हूँ। ये देखिए लेफ्ट साइड की इंडिकेटर आप यहाँ पर देख सकते हो, आगे में भी इंडिकेटर जो है वो ग्लो कर रही है, पीछे में भी आप देख सकते हो, पीछे में भी एलईडी ग्लो कर रही है। अब मैं इसे राइट साइड में टर्न करता हूँ, यहाँ पर देखिए राइट साइड की जो इंडिकेटर लाइट है वो स्टार्ट हो गई है, पीछे में भी राइट साइड की इंडिकेटर है वो स्टार्ट हो गई है। अब जो अभी तक का जो धमाकेदार जो आपका जो ऑप्शन था वो मैं लेकर के आ गया हूँ, इसकी जो ब्रेक लाइट, आपको मैं ब्रेक लाइट दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए, ये देखिए यहाँ पर देख सकते हो ब्रेक लाइट काफ़ी अच्छी तरह से वर्क कर रही है, जितनी क्वालिटी चाहिए उतनी क्वांटिटी की इसमें आपको लाइटिंग दिख रही है। अगर मैं आपको इसे थोड़ा सा टर्न करके दिखाऊँ तो ये देखिए यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर इतनी तेज़ करने के बाद भी ये अच्छी तरह से ग्लो कर रहा है और इसमें कोई भी ख़राबी नहीं आएगा, इसकी गारंटी मैं लेता हूँ। अगर आप वीडियो को स्किप किए तो आपको यहाँ पर पता नहीं चलने वाला है। तो अब मैं आपको इसका जो लास्ट अभी और दो पॉइंट बचे हुए हैं वो मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर जो ब्लू कलर की जो एलईडी है वो अच्छी तरह से ग्लो कर रही है और इसकी जो ब्राइटनेस है वो आप देख सकते हो। मैं अभी तुरंत ही इसे चार्ज करके आया हूँ, आपको पता है बैटरी लो हो गई थी। अब हम इसमें चलाने वाले हैं डीजे स्पीकर को, जो आपने अभी तक cycle में तो नहीं देखी होगी। ये मेरा पहला एक्सपेरिमेंट था जिस पर मैंने आपको ब्लूटूथ स्पीकर cycle पर लगा करके दिखाया था। चलिए ब्लूटूथ स्पीकर को तुरंत से चेक करते हैं। यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर मैंने स्पीकर को लगाया हुआ है और यहाँ पर ब्लूटूथ का मैंने पैनल को भी यूज किया है, मॉड्यूल को यूज किया है। तो यहाँ पर एक स्विच दिया गया है ऑन ऑफ करने के लिए, तो मैं यहाँ से अब इसे करता हूँ स्टार्ट।
आप यहाँ पर साउंड को सुन सकते हो, लेकिन आपको सुनाई ठीक से नहीं दिया होगा। तो मैं अब लगा दे रहा हूँ माइक को यहीं पर। यहाँ पर देख सकते हो माइक को मैंने यहाँ पर इंस्टॉल कर दिया है। अब मैं यहाँ पर ब्लूटूथ से इसे पेयर कर ले रहा हूँ आपके सामने पर। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर दिखाओ, ये देखिए। अब यहाँ पर मैं इसका ढूंढ लेता हूँ कनेक्शन इसका कहाँ पर है। ये देखिए, ये है इसका ब्लूटूथ। अब ये पेयर होता है तब तक मैं वीडियो को इसे स्किप कर देता हूँ। अब जो मैंने पूरा cycle का जो प्रोजेक्ट है वो मैंने आपको पूरा कंप्लीट टेस्ट करके दिखा दिया है। अब मैं आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप इस वीडियो को जितना हो सके Like कर दीजिएगा। 500 का मैंने Like का टारगेट रखा है, आप मुझे लगता है कि आप उससे भी ऊपर आप उसे लेकर के जा सकते हो। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को Like करिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। आप इस वीडियो जितना हो सके शेयर कर देना, काफ़ी मेहनत लगी है। तो मिले इसी और वीडियो के साथ न्यू टॉपिक के साथ, किसी और अच्छे टॉपिक के साथ। तब के लिए Jai Hind Jai Bharat.